हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Point में एक नए वीडियो के साथ, एक नए अपडेट के साथ। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं FCI Punjab Watchman Result 2022 के बारे में कि जितने भी लोगों ने FCI Punjab Watchman की 480 पदों की वैकेंसी का एग्ज़ाम दिया हुआ है, उनकी जो है आंसर की कब तक आएगी और उनका जो फाइनल रिजल्ट है उसको कब तक जारी किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो इसी टॉपिक पे होने वाली है, तो आप सभी जो है इस वीडियो के अंत तक बने रहें और इस वीडियो को कहीं भी स्किप ना करें। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि जितने भी लोगों ने FCI Punjab Watchman की 480 पदों की वैकेंसी का एग्ज़ाम दिया हुआ है, जैसा कि उन सभी को पता होगा कि उनका जो एग्ज़ाम हुआ था फ्रेंड्स, वो जो है 9 अक्टूबर को ही उन सभी के फाइनल एग्ज़ाम को जो है फ्रेंड्स कंडक्ट करा लिया गया था। लेकिन अभी तक ना ही उनकी जो है आंसर की आई है, ना ही उनका रिजल्ट आया है, ना ही इससे रिलेटेड जो है फ्रेंड्स कोई भी आज की डेट में जो है या इससे पहले जो है अपडेट आई चुकी है कि आप सभी का जो है आंसर की कब तक आएगी और आप सभी का फाइनल रिजल्ट जो है फ्रेंड्स उसको जो है कब तक जारी किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो के तहत मैं आप सभी को बताऊंगी कि आप सभी की फाइनल आंसर की जो है वो कब तक जारी कर दिया जाएगा और आपकी फाइनल रिजल्ट जो है फ्रेंड्स वो कब तक जारी किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि आप सभी की जो आंसर की है उसको जो है कब तक जारी किया जाएगा। जैसा कि आप सभी को पता होगा, जितने भी लोगों ने एफसीआई हरियाणा के जो है वैकेंसी का एग्ज़ाम दिया हुआ था, उनकी जो आंसर की थी फ्रेंड्स वो लगभग दो से तीन दिन या पाँच दिन के अंदर ही उनकी जो आंसर की थी वो आ गई थी। लेकिन एफसीआई पंजाब वालों की जो है फ्रेंड्स अभी तक जो है आंसर की नहीं आई है। तो क्या उनकी आंसर की आने की एक्सपेक्टेड डेट क्या बताई जा रही है कि फ्रेंड्स उनकी जो आंसर की है उसको कब तक जारी कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स जो है यहाँ पे आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी जो है आज की डेट में अपडेट आ चुकी है कि आप सभी की फाइनल आंसर की जो है फ्रेंड्स वो लगभग नवंबर के लास्ट वीक, यानी कि फ्रेंड्स आप सभी के जो है आंसर की लगभग 30 नवंबर तक आप सभी की जो है 30 नवंबर तक आप सभी की फाइनल आंसर की जो है फ्रेंड्स उसको जारी कर दिया जाएगा। वो भी आप सभी की जो है एफसीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पर। जैसा कि मैंने यहाँ पे आप एफसीआई की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन किया हुआ है, तो जब भी फ्रेंड्स आप सभी के जो है आप सभी का आंसर की आएगी तो यही इसी अब ऑफिस इसी जो है फ्रेंड्स ऑफिशियल अपडेट पर जो है फ्रेंड्स साइट पर जो है आप सभी के जो है आंसर की की जो है उसके लिंक को जो है फ्रेंड्स प्रोवाइड किया जाएगा।
तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि आप सभी की जो फाइनल रिजल्ट है उसको कब तक जारी किया जाएगा। और तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप सभी लोग के लिए बहुत ही जो है बहुत बड़ी जो है खुशखबरी सामने निकल के आ चुकी है कि फ्रेंड्स यदि आप सभी की जो आंसर की है वो तीस नवंबर तक आ जाती है तो फ्रेंड्स दिसंबर के जो है फर्स्ट वीक में, यानी कि दिसंबर के जो है फ्रेंड्स फर्स्ट वीक में जो है आप सभी की जो है रिजल्ट को भी जारी कर दिया जाएगा। यानी कि दिसंबर के फर्स्ट वीक में, यानी कि फ्रेंड्स लगभग लेके सात से सात से जो है सात से दस दिसंबर के बीच में ही आप सभी की जो फाइनल रिजल्ट है उसको भी जारी कर दिया जाएगा। आप सभी के फाइनल रिजल्ट को फ्रेंड्स सात से लेकर के दस दिसंबर के बीच में आप सभी के फाइनल रिजल्ट को भी जारी कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching this video.